देखिए प्रथम जो है बिहार SSC का जो आप प्रथम पूर्ण परीक्षा जो देख रहे हैं नौ दो हज़ार बारह का है, ये द्वितीय पाली का पारी का है, ठीक है, द्वितीय पाली का ही है या पारी का, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं इसको। चलिए मेरे दोस्त शुरू करते हैं Nalin academy शिक्षा मंत्र पे आपको सामान्य ज्ञान, ठीक है। इसमें आपका मैथ और साइंस का दोनों का चलेगा जो कि मिक्स होगा, ठीक है। तो मैथ का क्या है, मैथ और साइंस एक साथ है, इसलिए मैं चाहूँगा कि मैथ को भी मैं करवा दूँ, लेकिन मैथ का मैं सिर्फ ऑप्शन का आंसर करवा दूंगा क्योंकि आपके सर मैथ का डिटेल बता देंगे, ठीक है। तो इसलिए मैं चाहता हूँ क्योंकि मैथ और साइंस एक है तो साइंस तो बीच में आएंगे, मैथ भी आएंगे, तो उसका आंसर बताते चला जाऊँगा, है ना। तो आप उसको सोल्व करके अपना आंसर मिला लीजिएगा, वो भी प्रैक्टिस सेट में हो जाएगा आपका। चलिए तो शुरू करते हैं पहला क्वेश्चन से। तो किस राज्य में मिंधौला नदी बहती है? किस राज्य में बताइए मिंधौला नदी बहती है? आपके सामने चार ऑप्शन है, जवाब देंगे, ठीक है। मिंधौला नदी बहती है कौन से राज्य में, ये बताइएगा। तो आप जानते हैं ऑप्शन नंबर सी गुजरात में, ठीक है, गुजरात में बहती है, यह ध्यान रखिएगा। लेकिन इसका उद्गम अगर पूछ देता है आपका मिंधौला नदी का, तो आप याद रखिएगा इसका उद्गम जो है दोसबाड़ा, क्या है, दोष, ठीक है, याद रखिएगा दोषबाड़ा, आप स्पीड करके देख लेंगे, ठीक है मेरे दोस्त। दोसबाड़ा याद रखिएगा, दोसबाड़ा जो है दोसबाड़ा है, उसका सोन के पास, सोनगढ़ के पास जो है इसका उद्गम स्थल मिलता है, ठीक है, क्लियर हो गए, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। दोसबाड़ा के सोनगढ़ जो जगह है वहाँ पे मिलता है। चलेंगे दूसरे प्रश्न की ओर चलेंगे। दूसरा प्रश्न है मेरे दोस्त कि राज्य भाषा कृति अवार्ड 2017 किसने जीता? बताइएगा राज्य भाषा कृति अवार्ड जो है 2017 किसने जीता है? आपके सामने चार ऑप्शन है, जवाब देंगे, ठीक है। राज्य भाषा कृति अवार्ड 2017 किसने जीता है, ये जवाब देंगे। तो याद रखिएगा अगर पूछे राज्य भाषा कृति पुरस्कार जो है 2017, तो जिन्होंने ऑप्शन नंबर सी दिया है जवाहरलाल नेहरू मंत्रालय, उन्होंने सही जवाब दिया है, याद रखिएगा, ठीक है। ये एक तरह से कहते हैं कि ये पुरस्कार जो है ना हिंदी दिवस के दिन दिया जाता है, मतलब हिंदी दिवस के दिन ये पुरस्कार दिया जाता है, हिंदी दिवस के दिन, ठीक है, याद रखेंगे हिंदी दिवस के दिन दिया जाता है, याद रखिएगा। चलिएगा आगे तीसरा प्रश्न की ओर चलेंगे। इसमें थोड़ी सी गलतियां होगी जिसमें आपको खुद आपको देखना होगा मेरे दोस्त, उसमें अगर आपको जहाँ पे गलतियां लगे लगेगा वहाँ पे आप कमेंट कर देंगे, ठीक है, कमेंट का आंसर दे देंगे, ठीक है, क्योंकि थोड़ा सा इस किरण का थोड़ा सा गलती होते रहता है। अग्नि चट्टान का उदाहरण है, अग्नि चट्टान का उदाहरण है, बताइएगा। इसमें चार ऑप्शन है, देखिए ए बी डी यहाँ हो गया, देखिए यहीं से शुरुआत कर दिया ये, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा छपाई में थोड़ी सी गलतियाँ होते रहता है, याद रखिएगा। तो अग्नि चट्टान का उदाहरण जो है हम बताएंगे, आपके सामने चार ऑप्शन है, जवाब देंगे। तो अग्नि चट्टान की अगर बात करते हैं, ठीक है, तो अग्नि चट्टान में जो आपका ऑप्शन नंबर सी है, ठीक है, क्वार्टर्स जाइट जो होता है, क्वार्टर जाइट जो होता है वो आपका आंसर सही है अग्नि चट्टान में, है ना। इसमें क्या होता है ना कि अग्नि चट्टान की अगर बात करता है थोड़ा सा, तो अग्नि चट्टान में क्या है ना, मैग्मा और लावा के जमने से जो है अग्नि चट्टान का निर्माण होता है। क्लियर हो गए, मतलब कहने का मतलब है कि मैग्मा ठीक है, मैग्मा, ठीक है, मैग्मा हो गया आपका, धीरे धीरे मैं लिख रहा हूँ, ठीक है, मैग्मा और लावा, ठीक है, लावा, लावा का जो है निर्माण हो जाता है, ठीक है, मतलब जन जमने से अग्नि चट्टान का जो है निर्माण हो जाता है। क्लियर हो गए, चलेंगे आगे की ओर। इसका अगर पूछ देता है आपका उदाहरण पूछते कि मतलब अग्नि चट्टान से मतलब क्या क्या है, तो आपका एक जो है क्वार्टर जाइट जो हो गया, एक ग्रेफाइट हो गया, ग्रेनाइट हो गया, क्या हो गया, ग्रेनाइट, नॉट ग्रेफाइट, ग्रेनाइट, याद रखिए ग्रेनाइट हो गया, ठीक है। दूसरा हो जाता है बेसाल्ट, मतलब तीसरा हो जाएगा बेसाल्ट, क्या हो जाएगा, बेसाल्ट, शाल्ट, वी शाल्ट कर दीजिएगा, ठीक है, क्लियर हो गए। चलेंगे चौथे प्रश्न की ओर चलेंगे, ठीक है, चौथे प्रश्न की ओर चलेंगे, आगे चलेंगे, चौथे प्रश्न की ओर चलेंगे। किसे लाल ग्रह कहा जाता है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है और मैंने ये आपको शुक्र का करवाया था, याद है आपको, शुक्र का साइंस में मैंने दो बजे जो करवाता हूँ उसमें करवाया था। देखिए मैं इस क्वेश्चन को मैं नहीं देखा था कि 2018 में ये प्रश्न पूछा है, लेकिन मैं जानता हूँ कि ये सारा प्रश्न कहाँ से आएगा, आएगा तो एक ही जगह से ना। तो इस चीज़ को आप देखिए कि लाल ग्रह है तो हो सकता है शुक्र ग्रह से पूछते, आपको मंगल ग्रह से पूछते, एक क्वेश्चन तो बन सकता है, है ना, किसी के भी एग्जाम में पूछ सकता है। तो बताइए किसे लाल ग्रह कहा जाता है? आपके सामने चार ऑप्शन है, जवाब देंगे, बताएंगे मेरे दोस्त। तो याद रखिएगा किसे लाल ग्रह कहते हैं, तो हम लोग जानते हैं कि एक ही है जो कि मात्र आपके सामने है, कौन है मेरे दोस्त? तो आप जानते हैं मंगल ग्रह। जिन्होंने ऑप्शन नंबर बी दिया है उन्होंने सही जवाब दिया है। अब मंगल ग्रह जो है सौरमंडल का जो है सौरमंडल में सूर्य की ओर से चौथे ग्रह है, मतलब सूर्य है, ये सूर्य है मान लीजिए, इधर से अगर आपको देखा जाए तो चौथे नंबर पे आता है, ठीक है। अब बताइए चौथे नंबर पे आता है तो सवाल बताइए पहले, दूसरे और तीसरे नंबर पे कौन आता है? आप कमेंट करेंगे, क्योंकि अगर ग्रह के बारे में अगर नहीं जानिएगा तो समझिए बहुत दिक्कत है, तो जानना जरूरी है। और मैंने ये सौर मंडल का स्पेशल वीडियो बनाया है साइंस के दो बजे, अगर नहीं देखे तो देख लीजिएगा मेरे दोस्त, ठीक है। चलेंगे पांचवा प्रश्न, प्रधानमंत्री की नियुक्ति का प्रावधान जो है संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? अब देखिए अनुच्छेद तो मैं पक्का करवाया हूँ, और भी महामैराथन के रूप में करवाया हूँ, और संविधान संशोधन भी मैं करवा चुका हूँ। सोचिए वही चीज़ मैं कर रहा हूँ जो आपके कंटेंट में एग्जाम में आ सकता है मेरे दोस्त, भरोसा करके आप इस यूट्यूब चैनल पे देख सकते हैं। तो चलिएगा इसका आंसर का जवाब दीजिए, बताइएगा पांचवा प्रश्न का जवाब देंगे, बताइएगा पांचवा प्रश्न का जवाब देंगे तो अनुच्छेद जो है बी, अनुच्छेद पचहत्तर की बात करता है, ठीक है, अनुच्छेद जो है पचहत्तर की बात करता है, यह ध्यान रखिएगा। आगे चलेंगे, ऐसे प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करेगा? राष्ट्रपति करेगा। और मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करेगा? ये आप जवाब दीजिएगा, बहुत ईजी प्रश्न है और पूछा हुआ सेट प्रैक्टिस में। आगे चलिएगा, भारत में अवशिष्ट शक्तियां किसमें निहित है मेरे दोस्त? अवशिष्ट जो शक्तियां होती है वो किसमें निहित है?
बताएंगे। अगर इसकी अगर बात करें तो अनुच्छेद, अगर इसकी बात करते हैं, अनुच्छेद की बात करते हैं तो इसके अनुच्छेद जो है आपका 248 में उल्लेख है, ठीक है, 248 में इसका उल्लेख है, याद रखिएगा। तो इसका आंसर का जवाब देंगे, बताइएगा शक्तियाँ केंद्र सरकार में निहित होती है, किसमें होती है मेरे दोस्त? तो केंद्र सरकार में निहित होती है, जो कि अनुच्छेद आपका 248 में होता है, ठीक है। मतलब शक्तियों का जो है आप निहित किया गया है, तो याद रखिएगा केंद्र सरकार के अनुच्छेद जो है आपका 248, याद रखिए अनुच्छेद 248 और किसके हाथ में शक्तियां हैं? तो केंद्र सरकार में। क्लियर हो गए, ठीक है, चलेंगे। देखिए उस समय का प्रश्न है 2018 का, बिहार के जिलों की संख्या क्या है? सोचिए उस समय सब लोग पढ़ते होंगे, 18 तक तो ऐसा नहीं था, बहुत लोग पढ़े होंगे, ठीक है, मैं खुद पढ़ा हूँ, ठीक है। तो बिहार के जिलों की संख्या बताइए क्या है, क्योंकि एज इसमें बहुत ज़्यादा रहता है तो सभी लोग इसमें देते हैं कि नहीं। तो बताइएगा बिहार के जिलों की संख्या क्या है मेरे दोस्त, ये बताएंगे। चौथे प्र-, सातवें प्रश्न का, सॉरी सातवें प्रश्न का जवाब देंगे। तो सातवें प्रश्न का जवाब देंगे, जिन्होंने सातवां प्रश्न का जवाब दिया है 38, ऑप्शन नंबर क्या है, देखिए यहाँ पे डी हो गया, सी, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी याद रखेंगे। सातवां प्रश्न का ऑप्शन नंबर सी 38, इसमें ज़्यादा देरी ना करेंगे। आगे की ओर चलेंगे, आठवां प्रश्न की ओर चलेंगे। आठवां प्रश्न है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, बहुत ही अच्छा प्रश्न है मेरे दोस्त, का मुख्यालय कहाँ है? बताइएगा अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का मुख्यालय जो है कहाँ है, ये बताएंगे। न्यूयॉर्क में, वाशिंगटन डीसी या लंदन या मनीला। इसका मैंने ऑप्शन पढ़ लिया क्योंकि मज़ेदार है, भी भी आई प्रश्न है, याद रखेंगे भी भी आई प्रश्न है मेरे दोस्त। कैसा लग रहा है कमेंट जरूर करेंगे। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का मुख्यालय कहाँ है मेरे दोस्त, ये जवाब देंगे। तो बताइएगा अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा का जो है मुख्यालय आपका बहुत ही अच्छे जगह पे है, संयुक्त राज्य अमेरिका, वाशिंगटन डीसी। याद रखिएगा मुद्रा कोष की जैसी ही बात हो वाशिंगटन डीसी चल जाइएगा। इसकी स्थापना अगर पूछे तो 1944 में हुआ था, 1944 में हुआ था, याद रखिएगा 1944 में हुआ था, याद रखेंगे। इस, इसमें 190 देश का संगठन है, याद रखिएगा, ठीक है। आगे की ओर चलेंगे, नौवां प्रश्न की ओर चलेंगे। डॉलेक्स 100, ठीक है, डॉलेक्स जो है 100 बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के द्वारा कब शुरू किया गया? बताइएगा डॉलेक्स जो है 100 बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के द्वारा कब शुरू किया गया? मेरे दोस्त आपके सामने चार ऑप्शन है, जवाब देंगे। डॉलेक्स 100, बार बार मैं पढ़ रहा हूँ, डॉलेक्स 100 बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के द्वारा कब शुरू किया गया है, इसका जवाब देंगे। तो याद रखिएगा इसका अगर बात करते हैं तो 22 मार्च 2006 को, याद रखेंगे 22 मार्च, सॉरी यहाँ पे 22 मार्च, देखिए यहाँ पे गलत हो गया, देखिए मई है सब। अब बताइए हम इसमें क्या लगा, ऑप्शन नंबर एक ए सही है, लेकिन यहाँ पे मार्च होना चाहिए, मई दे दिया है। बताइए अब क्या बताएं, सब में मई हो गया है, तो मई के हिसाब से आप 22 मई 2006 लगाइए, नहीं तो 22 मार्च 2006 लगाइए। अब इसका क्या बताएं, अब इसका डिटेल अगर बेसिक रूप से आप सर्च करके नहीं पढ़ेंगे तो क्या पढ़ेंगे हम, है ना। तो मैंने देखा है, अब देखिए 22 मार्च कहीं कहीं दे रहा है, 22 मई तो यहाँ नहीं है, ठीक है। तो याद रखिएगा 22 मार्च 2006 याद रखेंगे।
ठीक है, तो 22 जो ऑप्शन नंबर ए है वही सही आंसर है, इसलिए इस बुक को मैं नहीं ले रहा था, लेकिन चलिए आप लोगों की डिमांड के कारण प्रीवियस ईयर का पता चलेगा कि कहाँ क्वेश्चन बनता है, है ना, तो नेट से सर्च कर लिया जाता है। वर्ष 2017, लेकिन आप जवाब दीजिएगा मार्च है कि मई है, आप भी कंफर्म करके बताइएगा, ठीक है। मैंने तो मार्च कंफर्म किया है, आप बताइएगा। वर्ष 2017 में विश्व का सर्वश्रेष्ठ एयरपोर्ट किसे आंका गया है? 2017 का देखिए इतने प्रश्न पूछ रहे हैं मेरे दोस्त, तो मतलब 2023 का प्रश्न तो बनता है, यहाँ तक कि आप 22 का पढ़ के जाइएगा, 22 से 23 तक, जो कि मैं करवा रहा हूँ, आप भी खुद कर लेंगे। और बहुत सारे, है ना, चलते हैं आगे बढ़ते हैं, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन बन रहे हैं 2017 से, देख रहे हैं ना। बताइएगा वर्ष 2017 में विश्व का सर्वश्रेष्ठ एयरपोर्ट किसे आंका गया है? बताइएगा, आपके सामने चार ऑप्शन है, जवाब देंगे। बताइए मेरे दोस्त किसे आंका गया है ये बताएंगे। तो आप जानते हैं इसका जो है, जो आपका देखा जाए तो आप इसका बताइएगा दिल्ली का, किसे बताइएगा? दिल्ली का, किसे बताइएगा? दिल्ली का, नहीं दिल्ली हो गया। जिन्होंने ऑप्शन नंबर डी दिया है उन्होंने सही जवाब दिए हैं, याद रखिएगा, ठीक है। तो याद रखिएगा जो इंदिरा गांधी आप देख रहे थे, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है ना, उसकी चर्चा आप मैंने बीच में वन लाइनर में करवाया था 1993 का जो सार संग्रह मैंने आज 12 बजे तो जो दिया है आपको, है उसका क्वेश्चन देखिए किस तरह से घुमा दिया है। चलेंगे, मतलब करंट में हुआ था उसे स्टैटिक्स के रूप में कर दिया भी, दोनों काम हो गया। मतलब चलेंगे, कंटा कंटाग पठार में मुख्य रूप से क्या पाया जाता है? कंटाग पठार जो है, कंटाग जो पठार होता है उसमें मुख्यतः क्या पाया जाता है मेरे दोस्त बताइएगा, क्या पाया जाता है? आपके सामने चार ऑप्शन है, जवाब देंगे, बताइएगा, बताते रहेंगे, फटाफट जवाब देंगे क्या पाया जाता है। तो देखिए इसमें तो बहुत सारे चीज़ पाए जाते हैं, हीरा, तांबा, टीन, यूरेनियम। तो इसमें हीरा जो है ऑप्शन नंबर है, तो जिन्होंने ऑप्शन नंबर ए दिया है हीरा, उन्होंने सही जवाब दिया है, याद रखिएगा। और हीरा के अगर हीरा है उसके बाद तांबा अगर आता तो तांबा भी टिक आउट होता, क्योंकि ये कंटाक पट, पठार पठार जो है मुख्य रूप से पाया जाता है। तांबा हो गया, ठीक है, तांबा याद रखिएगा। दूसरा याद रखेंगे तांबा हो गया आपका, एल्मुन यूरेनियम याद रखिएगा, यूरेनियम यू ए आर से याद रखिए यूरेनियम, और टीन, ठीक है, टीन याद रखिएगा। तो ये सब याद रखिएगा, ये ज़रूरी है, ठीक है। चलेंगे आगे की ओर, बारहवां प्रश्न की ओर चलेंगे। किस वर्ष 2016 का एपीजे अब्दुल कलाम पुरस्कार दिया गया? बताइएगा किस वर्ष जो है 2016 का एपीजे अब्दुल कलाम पुरस्कार दिया गया है। देखिए 2016 से प्रश्न पूछ दिया मैंने, तो बताएंगे इसका प्रश्न का जवाब देंगे, बारहवां प्रश्न का जवाब देंगे। तो याद रखिएगा ग्यारहवें राष्ट्रपति, याद रखिएगा ग्यारहवें राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम के नाम पर रखा गया था, जो कि 2016 का, ठीक है, 2016 का जो है अब्दुल कलाम पुरस्कार पी गन-, गंथुराम को दिया गया था। पी गंथुराम, जिन्होंने ऑप्शन नंबर डी दिया है उन्होंने सही जवाब दिया है मेरे दोस्त। ठीक है, चलेंगे आगे की ओर, तेरहवां प्रश्न की ओर चलेंगे। किस पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य जो है समानता के साथ वृद्धि एवं न्यायपूर्ण वितरण था मेरे दोस्त? तो याद रखिएगा इसमें ग्यारहवां पंचवर्षीय योजना, आठवीं और नौवीं है, क्या होगा इसमें? तो याद रखिएगा जिन्होंने तेरहवां प्रश्न का ऑप्शन नंबर डी दिया है उन्होंने सही जवाब दिया है, क्योंकि नौवीं पंचवर्षीय योजना में इसकी बात की गई है। ठीक है, अब देखिए एक समानता से और था जो कि लगता है उसमें बारहवीं और क्या ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना दोनों था। ठीक है, लेकिन इसमें समानता के साथ वृद्धि और न्यायपूर्ण की बात अगर करता है वितरण की बात, तो नौवीं पंचवर्षीय योजना में करता है। तो चलेंगे आगे की ओर। नौ बारह दो हज़ार अठारह का द्वितीय पारी चल रहा है मेरे दोस्त, चलिएगा। चौदहवां प्रश्न है कि गदर पार्टी की स्थापना कब हुई थी? अब बताइए गदर पार्टी की स्थापना कब हुई थी? ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है मेरे दोस्त। तो गदर पार्टी की स्थापना जिन्होंने ऑप्शन नंबर ए दिया है उन्नीस सौ तेरह, उन्होंने सही जवाब दिया है मेरे दोस्त। ठीक है, उन्नीस सौ तेरह जो है गदर पार्टी का स्थापना हुआ था, जो कि कहाँ हुआ था मेरे दोस्त? तो अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को के एस्टोर-, एस्टोरिया, एस्टोरिया जो है अमेरिका में हुआ था, ऐसे याद रखेंगे, खाली अमेरिका याद रखिएगा। अब डिटेल बता देता हूँ क्योंकि लिखने का जगह तो है नहीं मेरे दोस्त, है ना। तो अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को के एस्टोरिया में हुआ था, याद रखिएगा। इसका अगर पूछा जाए कि इस पार्टी के संस्थापक का अध्यक्ष कौन था, तो याद रखिएगा सरदार सोहन सिंह। ठीक है, सरदार सोहन सिंह थे, सरदार सोहन सिंह, याद रखिएगा। ठीक है, सोहन सिंह थे। अब सोहन, सोहन सिंह थे, सरदार सोहन सिंह क्या थे? भाव भवन, भावन, भावन ऐसे नाम था इनका। ठीक है, तो सरदार सोहन सिंह याद रखिएगा, बस इतना याद रखेंगे। ऐसे गदर पार्टी का अगर भारत में पूछता तो क्या बताइएगा, बताइए तो बताइए। उनका नाम बहुत फेमस है मेरे दोस्त, बहुत बार प्रश्न पूछ चुका है इसलिए पूछ रहा, जवाब दीजिएगा। हुबर बांध किस नदी पर स्थित है? हुबर बांध जो है किस नदी पर स्थित है बताइएगा। हुबर बांध, हुबर बांध बताइए किस नदी पर स्थित है मेरे दोस्त। तो सोलहवां प्रश्न का जवाब, पंद्रहवां, सॉरी पंद्रहवां प्रश्न का जवाब देंगे तो याद रखिएगा जिन्होंने ऑप्शन नंबर जो डी दिया है वो उन्होंने सही जवाब दिए हैं, याद रखिएगा। आप बताइएगा पंद्रहवां प्रश्न का जवाब देंगे तो ऑप्शन नंबर डी याद रखिएगा कोलोराडो, कोल, कोलो, कोलोराडो याद रखेंगे जो है आपको नदी पर बना हुआ है, कोलोराडो नदी पर बना हुआ है, याद रखेंगे। इसे कहीं कहीं कोल, कोलोराडो कहते हैं, याद रखिएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। आगे की ओर चलेंगे। इस बांध की अगर स्थापना आपसे पूछ दे तो क्या बोलिएगा मेरे दोस्त, तो नाइनटीन थर्टी सिक्स मतलब उन्नीस सौ छत्तीस याद रखेंगे। क्या करेंगे, उन्नीस सौ छत्तीस याद रखेंगे। चलेंगे आगे।
सोलहवां प्रश्न का जवाब देंगे, राष्ट्रीय एकता परिषद का गठन कब किया गया था? बताइएगा, राष्ट्रीय एकता परिषद का जो है गठन कब किया गया था? आपके सामने चार ऑप्शन हैं, जवाब देंगे, जवाब दीजिएगा। राष्ट्रीय एकता परिषद का गठन कब किया गया था? बताएंगे। राष्ट्रीय परिषद जो है की स्थापना कब की गई थी, आप जवाब देंगे। तो याद रखिएगा इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी याद रखेंगे, उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में किया गया था। क्या गया था? उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में किया गया था। अगर पूछ देता आपसे कि राष्ट्रीय एकता परिषद का जो है बैठक कब हुआ था पहली बार, तो याद रखिएगा एक साल बाद 1962 में। अगर बैठक की बात कर देता तो आप याद रखिए उन्नीस सौ बासठ लिखिएगा। अगर आपको स्थापना की बात करेगा तो उन्नीस सौ इकसठ ही सही होगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। इसकी अध्यक्षता जो भी करते हैं वो हैं प्रधानमंत्री करते हैं। याद रखिएगा प्रधानमंत्री जो है होता है अध्यक्ष के रूप में। क्लियर हो गए, आगे चलेंगे। सत्रहवां प्रश्न की ओर चलेंगे। सत्रहवां प्रश्न क्या बोलता है कि भारत में प्रथम पेमेंट गेटवे रूप जो है, भारत में प्रथम गेटवे जो है, भारत में प्रथम पेमेंट गेटवे रुपे की शुरुआत कब की गई? सुन लिए ध्यान से, भारत के जो है प्रथम पेमेंट गेटवे रुपे की शुरुआत, रुपे की शुरुआत कब की गई, ये बताइएगा। आपके सामने सत्रहवां प्रश्न की रुपये मतलब ये वाला आर यू पी ए वाई, ये रुपये है, ठीक है, ये ध्यान रखिए, रुपये यही बोल रहा है, ठीक है। तो बताइएगा भारत के प्रथम पेमेंट गेटवे रुपये की शुरुआत कब की गई है? बहुत इंपॉर्टेंट है मेरे दोस्त, ये बताएंगे। तो जिन्होंने मई 2014 लगाया है उन्होंने सही जवाब लगाया है, याद रखिएगा 14। चलिएगा आगे चलेंगे, अठारहवां प्रश्न का जवाब देंगे। स्वतंत्र भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री कौन थे? बहुत बार पूछा हुआ प्रश्न है और जो पिछला बार बीपीएससी डीएलएड वाले दिए हैं वो भी जवाब दे सकते हैं क्योंकि पूछा हुआ प्रश्न था। बताएंगे स्वतंत्र भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री कौन थे मेरे दोस्त? अठारहवां प्रश्न का जवाब देंगे, बहुत ही अच्छा प्रश्न है। तो याद रखिएगा मौलाना अबुल कलाम आज़ाद थे। मौलाना अबुल कलाम जो थे ये आपके प्रथम शिक्षा मंत्री थे, याद रखेंगे, ठीक है। इसमें क्या डिटेल आपको देना है, कैसे बताना है, तो कब कब थे, तो याद रखिएगा 1947 से 1947 से लेके आपको 1958 तक हुए, ठीक है, क्लियर हो गए। चलेंगे आगे की ओर, ठीक है, आगे की ओर चलेंगे मेरे दोस्त। चलिए अब बताइए, अब बताइए भारत में शून्यकाल कब शुरू की गई थी? शून्यकाल जो है कब शुरू की गई थी, ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो याद रखिएगा शून्यकाल को जीरो आवर भी कर सकते हैं, याद रखिएगा, या प्रश्नकाल में जो है तुरंत बाद इसे समय शून्यकाल कहा जाता है, प्रश्नकाल के समय, ठीक है। तो कब हुआ था, तो याद रखिएगा उन्नीस सौ बासठ। जिन्होंने ऑप्शन नंबर ए दिया है उन्होंने सही जवाब दिए हैं, याद रखिएगा उन्नीस सौ बासठ में।
चलेंगे आगे की ओर बढ़ेंगे मेरे दोस्त, बीसवां प्रश्न की ओर चलेंगे। बीसवां प्रश्न क्या बोलता है कि वर्ष 2015 और 16 के लिए इंदिरा गांधी अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? बताएंगे वर्ष 2015 और 16 के लिए इंदिरा गांधी अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? आपके सामने चार ऑप्शन हैं, जवाब देंगे मेरे दोस्त। तो वर्ष 2015 और 16 के लिए इंदिरा गांधी अवार्ड किसे सम्मानित किया गया है? सोचिए, स्टैटिक जीके के रूप में भी पूछ रहा है। तो बताएंगे, इसका आंसर का जवाब देंगे, बीसवां प्रश्न का जवाब देंगे। तो याद रखिएगा किसे मिला है, तो टी एम कृष्णा, ठीक है, टी एम कृष्णा जो है सम्मानित किए गए थे, ठीक है। तो क्या नाम है, तो टी एम कृष्णा जो है इंदिरा गांधी पुरस्कार से सम्मानित किए गए थे। ये एक तरह से कर्नाटक के गायक थे, मतलब कर्नाटक बताइए कन्नड़ के गायक थे, ठीक है, कर्नाटक कन्नड़ के गायक थे। चलेंगे आगे की ओर, इक्कीसवां प्रश्न की ओर चलेंगे। इक्कीसवां प्रश्न है Palli Vaisal, Palli Vaisal hydro electric project कहाँ पर स्थित है? ये मैंने आज लगता है मैंने आज की कल इस जो साइंस का सेट प्रैक्टिस करा तो इसमें ये क्वेश्चन पूछा था। सोचिए जिस बुक से मैं रिमाइंडर से करवा रहा हूँ ये प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है और मेरा रिमाइंडर का बुक जो मैं लाया हूँ उससे आपको ये मिल रहा है। अब बताइए, sorry, Palli Vaisal hydro electric project है जो कि कहाँ स्थित है मेरे दोस्त? आपके सामने चार ऑप्शन है, जवाब देंगे। तो किसमा प्रश्न का जवाब देंगे? तो याद रखिएगा जैसे ही पल्ली वैसल की बात आए केरल को याद करेंगे, ठीक है, केरल को याद करेंगे, केरल में है, याद रखेंगे, केरल के इडुक्की जिले में है, याद रखिएगा, केरल के इडुक्की जिले में यह प्रोजेक्ट बना है, याद रखेंगे। आगे की ओर चलेंगे, चलिए बाईसवां प्रश्न की ओर चलेंगे। भारत में स्वर्ण रेशा क्रांति किससे संबंधित है? देखिए कहीं कहीं क्या है रेशा दे देता है, नहीं तो कहीं कहीं रेखा संबंधित दे देता है, ठीक है, स्वर्ण रेखा क्रांति भी कहीं कहीं दे देता है। तो ठीक है, याद रखिएगा भारत में स्वर्ण रेशा क्रांति जो है किससे संबंधित है? तो आप जानते हैं जूट से संबंधित है। स्वर्ण रेखा देता है या रेशा, याद रखिएगा रेशा देगा तो जूट से ही संबंधित होगा, रेखा भी लिख दिया तो अभी जूट से। ये कंफ्यूजन ये किताब खुद कर दिया है, कहीं कहीं रेखा दे दिया है, कहीं कहीं रेशा। तो याद रखिए रेशा जूट से संबंधित है, इसलिए रेशा क्रांति कहेंगे, ध्यान रखिएगा, ठीक है। जूट को गोल्डन फाइबर भी कहते हैं हम लोग, ये आप ध्यान रखिएगा जूट के बारे में जानना चाहते हैं तो, ठीक है। चलेंगे, ऐसे रेशा ज़्यादा कंफर्म रखिएगा, ठीक है। प्रथम भोजपुरी उपन्यास बिंदिया किसके द्वारा लिखी गई है? प्रथम भोजपुरी जो है उपन्यास है बिंदिया, बताइए किसके द्वारा लिखी गई है? तेईसवां प्रश्न का जवाब देंगे। जिन्होंने तेईसवां प्रश्न का जवाब देना चाहते हैं वो जवाब दीजिए, तो वो हैं रामनाथ पांडे। याद रखेंगे जिन्होंने रामनाथ पांडे जो टिकट किए हैं ऑप्शन नंबर सी, उन्होंने सही जवाब दिए हैं। ये लाए थे 1956 में आया था, याद रखिएगा ये लिखा गया था, मतलब आया था, ठीक है, याद रखेंगे।
आगे चलेंगे, चौबीसवां प्रश्न है कि कोरिया, कोरी, कोरिंगा, ठीक है, कोरिंगा मैंग्रोव स्थल कहाँ स्थित है बताइएगा। कोरी, कोरिंगा मैंग्रोव स्थल जो है कहाँ स्थित है, सब साउथ इंडिया तरफ बता रहा है, तो बताइएगा किधर स्थित है। चौबीसवां प्रश्न का जवाब देंगे। तो याद रखिएगा ये आंध्र प्रदेश में है, याद रखेंगे। ये दूसरा सबसे बड़ा है, याद रखेंगे। तो ऑप्शन नंबर जो जिन्होंने ऑप्शन नंबर बी दिया है उन्होंने सही जवाब दिया है। और ये याद रखिएगा कोरिंगा जो मैंग्रोव है ये दूसरा सबसे बड़ा जो है आपका मैंग्रोव है, याद रखेंगे, मैंग्रोव वन है, याद रखेंगे। पच्चीसवां प्रश्न का जवाब देंगे। पच्चीसवां प्रश्न का जवाब देंगे, प्रधानमंत्री आदर्श ग्राम योजना कब शुरू की गई है? ठीक है, ये आप 2018 के तहत आप समझ रहे हैं, इसलिए ध्यान रखिएगा। अब जो है मैंग्रोव वन क्या 2018 जो सबसे बड़ा दूसरा था वो क्या यही है कि नहीं, आप चेक करिएगा, लेकिन ऐसे आंसर सही है आंध्र प्रदेश। अब बताइएगा पच्चीसवां का आंसर का जवाब दिए नहीं अभी तक, कमेंट करिए, वेट कर रहा हूँ मैं। प्रधानमंत्री आदर्श ग्राम योजना कब शुरू किया गया बताएंगे। आपके सामने पच्चीसवां प्रश्न का है 2009 और 2009 से 2010, तो वर्ष 2009 और 2010 याद रखेंगे शुरू किया गया है। लोकतंत्र एवं विकास के लिए पंचायती राज संस्थाओं के पूर्ण जीवन पर एल एम सिंघवी समिति को कब नियुक्त किया गया है? कल से आज मैं आपको पंचायती का जो है एमसीक्यू करवा दूंगा, आप तैयार रहिएगा एमसीक्यू देने के लिए, क्योंकि ये बहुत सारा क्वेश्चन पूछा पंचायती पंचवर्षीय योजना, ठीक है, तो तैयार रहिएगा, आगे वही करेंगे, उसके बाद ही कुछ किया जाएगा। तो लोकतंत्र एवं विकास के लिए पंचायती राज्य संस्थाओं के पूर्ण जीवन पर एल एम सिंघवी समिति को कब नियुक्त किया गया था बताइएगा, कब नियुक्त किया गया था ये बताइएगा। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है आपका, छब्बीसवां प्रश्न है, तो बताइएगा कब किया गया था। आपके सामने डेट है मेरे दोस्त, तो डेट का जवाब देंगे। तो याद रखिएगा यह है 1986 में, जिन्होंने ऑप्शन नंबर बी दिया है उन्होंने सही जवाब दिया है, ठीक है। सत्ताईसवां प्रश्न का जवाब देंगे, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में चुनाव आयोग का प्रावधान है? बताइएगा चुनाव आयोग का जो है प्रधान है, तो भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में चुनाव आयोग का प्रावधान है वो बताएंगे। तो याद रखिएगा सत्ताईसवां प्रश्न का जवाब देंगे, तो उन्होंने कौन सा है अनुच्छेद अगर मेरा देखे होंगे तो जरूर जवाब दे पाइएगा, क्योंकि इस भारत का जो संविधान है किस अनुच्छेद में चुना गया है, मतलब चुनाव जो चुनाव का चुनाव आयोग जो होता है उसका प्रधान है, बताएंगे। तो याद रखिएगा 324 अनुच्छेद जो है, तीन सौ अनुच्छेद जो है 324 के ए में, वन में ए कहिए, क कहिए, या जो कहना है कर सकते हैं, या वन कर सकते हैं, ठीक है, इसके तहत किया गया, ठीक है। आगे चलेंगे, आगे आपके सामने प्रश्न बनता है आपका अट्ठाईसवां, नूबियन, नूबियन मरुस्थल जो है कहाँ है? नूबियन जो मरुस्थल है कहाँ है ये बताएंगे। तो बताइएगा नूबियन जो है मरुस्थल जो है आपका एक सहारा मरुस्थल के पूर्व क्षेत्र में है। कहाँ है? तो सहारा जो है, सहारा जो है आपका सहारा जो मरुस्थल है उसके पूर्व क्षेत्र में है। अब सहारा है कहाँ आगे, सबसे बड़ी बात है, तो आप कमेंट करेंगे सहारा है कहाँ, ठीक है, तो बताइएगा। तो याद रखिएगा ये जो है आप याद रख, रख सकते हैं कि चार हज़ार मतलब चार सौ हज़ार किलोमीटर में जो आप जानते हैं चार हज़ार सौ किलोमीटर में वो एक तरह से फैला हुआ कहिए, एक तरह से कह सकते हैं, ठीक है। ये नीला और लाल सागर के बीच फैला हुआ है, याद रखिएगा एक तरह से, ठीक है। ये है आपका सूडान में, जिन्होंने ऑप्शन नंबर सी दिया है उन्होंने सही जवाब दिया है मेरे दोस्त, ठीक है। तो याद रखेंगे अट्ठाईसवां प्रश्न का जवाब देंगे तो जिन्होंने ऑप्शन नंबर सी दिया है उन्होंने सही दिया। देखिए उनतीसवां प्रश्न है, the ministry of utmost, utmost, utmost होता है, अटमोस्ट हैप्पीनेस किसके द्वारा लिखी गई है? The ministry of utmost happiness किसके द्वारा लिखी गई है मेरे दोस्त? आपके सामने चार ऑप्शन है, जवाब देंगे। थोड़े से धुंधले होंगे लेकिन आपको मैं क्वेश्चन पढ़ रहा हूँ वो देखिएगा, क्योंकि इसका पेज भी वैसा ही है, ठीक है। 29 का आंसर का जवाब देंगे तो अरुंधति राय का नाम सुने हैं आप, जिन्होंने ऑप्शन नंबर ए है उन्होंने सही जवाब दिए हैं, अरुंधति राय, ठीक है। चलेंगे तीसवां प्रश्न की ओर चलेंगे। तीसवां प्रश्न है कि भारतीय स्वतंत्रता संग्राम, ठीक है, भारतीय स्वतंत्रता, स्वतंत्रता संघर्ष कहिए के समय या संग्राम के समय कहिए, समय कांग्रेस का शैशव काल किस अवधि को कहा गया है? कांग्रेस का शैशव जो काल है किस अवधि को कहा गया है? बच्चे का काल कहिए, कब कहा गया है ये बताएंगे। तीसवां प्रश्न का जवाब देंगे तो याद रखिएगा अठारह सौ पचासी से, अठारह सौ पचासी से उन्नीस सौ पाँच कह सकते हैं, अठारह सौ पचासी से उन्नीस सौ पाँच कह सकते हैं। क्यों शैशवावस्था? अठारह सौ पचासी में कांग्रेस बना ही था और उन्नीस सौ पाँच तक धीरे धीरे बच्चा ही था समझिए, उसके बाद समझिए शेर के रूप में उभरा, बड़े के रूप में उभरा, ठीक है, याद रखेंगे। चलिएगा इकतीसवां प्रश्न का जवाब देंगे, राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन कब शुरू किया गया? देखिए योजना से बहुत पूछता है, तो बताइएगा राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन। अब मेरा, अब बताइए मैं क्यों ना अपनी बड़ाई करूं, करना बनता है, क्यों? क्योंकि देखिए राष्ट्रीय ग्रामीण योजना स्वास्थ्य मिशन, अब मैंने योजना के आधार पर मैंने वीडियो बना चुका हूं करंट अफेयर का स्टैटिक के रूप में। अब बताइए तो मिलता है तो हम क्या करें, तो मिलना चाहिए मेरे दोस्त, इसलिए मैं वो चीज़ दे रहा हूँ, आप भी वो मेहनत कर रहे हैं, आप लगे रहिए, हो जाएगा आप लोगों का पक्का वाला जॉब। तो याद रखिएगा राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन कब शुरू हुआ बताएंगे, इकतीसवां प्रश्न का जवाब देंगे तो याद रखिएगा बारह अप्रैल दो हज़ार पाँच, बारह अप्रैल दो हज़ार पाँच, जिन्होंने ऑप्शन नंबर डी दिया है उन्होंने सही जवाब दिया है। बारह अप्रैल याद रखिएगा दो हज़ार पाँच याद रखिएगा। आगे की ओर चलेंगे, बत्तीसवां प्रश्न की ओर चलेंगे। बत्तीसवां प्रश्न है इंडस्ट्रियल, ठीक है, इंडस्ट्रियल साइंटिफिक इंडिया जो है लिमिटेड का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है मेरे दोस्त? इंडस्ट्रियल जो साइंटिफिक इंडिया है एक मिनट बाइक जाने दीजिए। इंडस्ट्रियल साइंटिफिक इंडिया लिमिटेड का मुख्यालय कहाँ स्थित है मेरे दोस्त? आपके सामने चार ऑप्शन है, जवाब देंगे। तो बत्तीसवां प्रश्न का जिन्होंने जवाब दिया है मुंबई, उन्होंने सही जवाब दिया है। तो नवी मुंबई के नाम से जानते हैं, इसे ध्यान रखेंगे। ठीक है, यहाँ पे ऑप्शन में नवी मुंबई कर दिया है, लेकिन है मुंबई, याद रखिएगा। बत्तीसवां प्रश्न का जवाब यही है, याद रखेंगे। ठीक है, आगे की ओर चलते हैं, तैंतीसवां प्रश्न की ओर चलेंगे। किस संवैधानिक संशोधन द्वारा 2026 तक, ठीक है 26 तक है, यहाँ तक है, ठीक है, तक लोकसभा के सीटों के पुनर्निर्माण पर प्रतिबंध लगा दिया गया है? ठीक है, बताइएगा किस संवैधानिक संशोधन द्वारा वर्ष 2026 तक लोकसभा के सीटों के पुनर्निर्माण पर प्रतिबंध लगा दिया गया है? मेरे दोस्त आपके सामने सही जवाब दीजिए। तैंतीसवां प्रश्न का जवाब जिन्होंने 84 में संविधान संशोधन बता रहे हैं वो सही जवाब दे रहे हैं। और संविधान संशोधन का अगर मेरा वीडियो महामैराथन देखे हैं तो आप टिक आउट जरूर कर रहे होंगे। तो याद रखिएगा ये संविधान जो 84 है, याद रखेंगे ये 2001 मानते हैं, याद रखिएगा 2001 ने जो है एक है, याद रखिएगा ये 1971 के जनगणना के आधार पर लोकसभा में मौजूद जो सीट था कुल संख्या उसे 2026 तक का स्थगित कर दिया गया था। याद रखिएगा दो हज़ार ग्यारह एक के अनुसार, ठीक है, मतलब 1971 में जो जनगणना हुई थी उसके आधार पर कर दिया गया था 2001 से 2026 तक का। ठीक है, ये लक्ष्य था एक तरह से सीटों का, है ना। चलेंगे आगे, चलेंगे आगे। प्रश्न है कि चौंतीसवां प्रश्न है कि जलियांवाला बाग हत्याकांड की घटना कब घटी? बताइएगा जलियांवाला बाग जो है हत्याकांड जो है जलियांवाला बाग का हत्याकांड की घटना कब घटी है ये बताइएगा। चौंतीसवां प्रश्न का जवाब देंगे। तो याद देखिएगा जलियांवाला बाग हत्याकांड की जैसे ही बात होगी तो प्रश्न तो बनता है मेरे दोस्त। उस समय जनरल डायर का नाम आया था कि निर्दोष व्यक्तियों पर प्रैक्टिस सेट आप सेकंड अगर दिए होंगे, मतलब प्रथम पाली का, तो आप जरूर जवाब दिए होंगे। तो उसी तरह डेट मैंने बताया था 13 अप्रैल 1919 को बताया था। जिन्होंने ऑप्शन नंबर सी दिया है उन्होंने सही जवाब दिया है। ये सभी के जवाब पे होगा जलियांवाला बाग हत्याकांड, लेकिन कहाँ हुआ था ये आप जवाब दीजिएगा। कमेंट करते रहेंगे, उससे याद होता रहेगा मेरे दोस्त। समाज में धन के वितरण की जो है धन के वितरण की असमानता को कम करने में कौन सा कर सहायक होता है? टैक्स जो है आपका सहायक होता है। आपके सामने चार ऑप्शन है। पैंतीसवां प्रश्न का जवाब देंगे तो याद रखिएगा प्रगति।
प्रगतिशील जो है कर होता था, याद रखेंगे। जिन्होंने ऑप्शन नंबर बी लगाया है उन्होंने सही जवाब लगाया है, ध्यान रखिएगा। ठीक है, आगे की ओर चलेंगे। क्वेश्चन है सैंतीसवां कि इनमें से कौन सी कंपनी जो है नवरत्न कंपनी में शामिल है? तो चौदह कंपनी जो है शामिल है, और जिसमें M T N L, M T N L जो है ये शामिल है और सब अभी शामिल नहीं है, याद रखिएगा। चौदह कंपनी है, चौदह कंपनी का नाम याद है नहीं तो चलिए बता देता हूँ। चौदह कंपनी में शॉर्ट फॉर्म में देखिए एस सी आई, ठीक है, एस सी आई याद रखिएगा, एच ए एल याद रखिएगा, ये दूसरा पहला दूसरा कंपनी हुआ, ठीक है, याद रखिएगा। ये आपके पास तो ये तीसरा कंपनी हुआ ही, आप देखिए रहे हैं, ठीक है। चौथा कंपनी आपका आर आई एन एल है, याद रखिएगा, ठीक है, नवरत्न में आ रहा है, ठीक है। ई आई, ठीक है, ई I L है, याद रखिएगा, ये पांचवा है। इसी तरह बहुत सारे हैं, ठीक है। तो इतना इंपॉर्टेंट था इसलिए मैंने ये बता दिया। चलेंगे आगे, अड़तीसवां प्रश्न का जवाब देंगे। हिंदी उपन्यास राग दरबारी किसके द्वारा लिखी गई है? राग दरबारी एक जो है राग दरबारी उपन्यास है वो किसके द्वारा लिखी गई, हिंदी में है, ठीक है। इसका आंसर का जवाब देंगे। तो अड़तीसवां प्रश्न का जवाब दीजिए। तो याद रखिएगा राग दरबारी की जो है जो प्रकाशन हुआ था 1968 में हुआ था, याद रखिएगा। और ये इसके जो थे श्री, श्री लाल शुक्ल थे, याद रखिएगा। श्री लाल शुक्ल के द्वारा ये लिखा गया था, याद रखिएगा। ये व्यंग्यपूर्ण हिंदी उपन्यास था, याद रखेंगे, ठीक है। इसे जो है साहित्य अकादमी कब मिला था? तो 1969 में मिला था, याद रखेंगे। 1969 में इसे साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिला था, याद रखिएगा, जो श्रीलाल शुक्ल लिखे थे, याद रखिएगा। आगे चलेंगे, उनचालीसवां प्रश्न है, साइमन कमीशन की रिपोर्ट कब प्रकाशित की गई? अब देखिए आप 1993 का क्वेश्चन बनाए हैं, 1993 का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मैंने जो संग्रह करवाया ऑनलाइन है, है ना, तो उसमें साइमन कमीशन की चर्चा थी ना, तो इसमें बताइए साइमन कमीशन की जो है रिपोर्ट कब प्रकाशित की गई थी, बताइए कब प्रकाशित किया गया था। तो आप जानते हैं प्रकाशित की अगर बात करें, मैंने ये सवाल आपसे किया था अभी साइमन कमीशन से, तो बताइएगा साइमन कमीशन का प्रकाशन जो है कब किया था? तो याद रखिएगा 1930। जिन्होंने ऑप्शन नंबर डी दिया है उन्होंने सही जवाब दिया है, उनचालीसवां का तीस था, 1930, याद रखेंगे। चलेंगे चालीसवां प्रश्न की ओर चलेंगे। बिहार में चौकीदारी कर न देने का अभियान कब शुरू किया गया था? बताइएगा बिहार में चौकीदारी कर न देने का जो है अभियान कब शुरू किया गया था? आपके सामने चार ऑप्शन है, जवाब देंगे। चालीसवां प्रश्न का जवाब देंगे, क्या रखिएगा चालीसवां प्रश्न का जवाब देंगे मेरे दोस्त। तो याद रखिएगा ये भी 1930 में ही शुरू किया गया था, याद रखेंगे उन्नीस, उन्नीस जो है 1930 में शुरू किया गया था। चालीसवां प्रश्न का आंसर याद रखेंगे, दोनों का ऑप्शन नंबर डी ही था, ये ध्यान रखेंगे।
आगे चलेंगे, इकतालीसवां प्रश्न का जवाब देंगे। भारत में कौन सा राज्य जो है चांदी का सर्वाधिक उत्पादक करता है? देखिए 2018 के हिसाब से आपका बताना है कि चांदी का उत्पादक में सर्वाधिक कौन है। अभी वर्तमान में भी यही होगा जो राज्य है आपके सामने, तो बताइएगा कौन है। तो याद रखिएगा राजस्थान आपका चांदी के क्षेत्र में ज़्यादा जो है आपका सर्वाधिक उत्पादन में है, याद रखिए। ठीक है, आगे की ओर चलेंगे, आगे बयालीसवां प्रश्न की ओर चलेंगे। बयालीसवां प्रश्न क्या है कि बिहार में भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान सचिवालय गोलीबारी की घटना, सचिवालय गोलीबारी की घटना कब हुई थी? तो देखिए भारत छोड़ो की अगर बात करें तो 1942 में ही हुआ था। तो 42 में आप डेट पूछ रहा कि कब हुआ था, 14 अगस्त, 11 अगस्त, 9 अगस्त या 15 अगस्त, बताइएगा कब हुआ था, बताएंगे। तो ये बयालीसवां प्रश्न का जिन्होंने 11 अगस्त 1942 दिया है उन्होंने सही जवाब दिया है, क्योंकि बिहार से संबंधित था। तो 11 अगस्त 1942 में बिहार में भारत छोड़ो आंदोलन के समय हुआ था ये सचिवालय गोलीबारी की घटना हुई थी। याद रखिएगा सचिवालय में जो गोलीबारी है ना, सचिवालय में हुई थी, याद रखिएगा। तैंतालीसवां प्रश्न का जो है प्रश्न है टिटिकाका झील जो है आप बताइए कहाँ अवस्थित है, बताएंगे। टिटिकाका जो है झील है वो बताइए कहाँ स्थित है, ये जवाब दीजिएगा, बताएंगे। तो आपके सामने तैंतालीसवां प्रश्न का जवाब है, बताएंगे। तो याद रखिएगा एक तरफ तो पेरू है, याद रखिएगा पेरू है आपका, ठीक है, पेरू है, फिक्स है। आगे बताएंगे कि पेरू है और बताइए आप बोलीविया है, एक बोलीविया है, याद रखेंगे। तो जिन्होंने ऑप्शन नंबर ए दिया है बोलीविया एवं पेरू जो है आपका टिटिकाका झील जो है वहाँ जो है वहाँ की सीमा पर स्थित है, एक तरह से याद रखिएगा, ठीक है। चलेंगे आगे की ओर। आपका तैंतालीसवां प्रश्न का आंसर का जवाब ऑप्शन नंबर ए सही था। कैसा लग रहा है वीडियो जवाब देंगे, और जहाँ पे थोड़ी सी गलतियाँ हुई है वहाँ पे क्षमा करते रहेंगे। चलिए मेरे दोस्त चौवालीसवां प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राज्य वित्तीय आयोग का प्रावधान है? ठीक है, राज्य वित्तीय आयोग का प्रावधान है। अब देखिए आंसर इसका देखिए क्या कितना गलती होता है इससे, पता नहीं प्रिंटर क्या रखे हैं, छपाई करने वाले कैसे व्यक्ति रखे हैं, इनको ध्यान देना चाहिए। सॉरी मेरे दोस्त, बाहर की आवाज़ के लिए क्षमा चाहूँगा। इसमें देखिए पता नहीं क्या गलती है, इतनी छपाई कैसे गलती करते हैं और इतने बड़े ब्रांड होके भी इतनी गलतियाँ होती है। अब मजबूरी है क्योंकि कंटेंट ये सही देता है, किरण प्रकाशन का जो है कंटेंट सही देता है, लेकिन पता नहीं आंसर इतना गलती कैसे छाप देता है। कभी क्वेश्चन गलत, कभी ऑप्शन सही, मतलब गलत का सिद्धांत है, लेकिन इन्हें थोड़ा सा बड़े हैं, ब्रांड हैं, इन्हें अपनी थोड़ी सी देखनी चाहिए थी। चलिएगा दिखाता हूँ इनका क्या है कि दो सौ उनचास है आ देते हैं, और यहाँ है कि दो सौ तैंतालीस आई होगा, आंसर यही है। ठीक है, जिन्होंने ऑप्शन नंबर ए दिया है उन्होंने सही जवाब दिया है दो सौ तैंतालीस आई। ठीक है, आंसर में सही दिया है लेकिन विश्लेषण जो हुआ है ना उसमें गलती कर दी है ये। ठीक है, चलेंगे आगे की ओर।
जुलाई 2017 में बाईसवां एशियन एथलेटिक्स चैंपियनशिप कहाँ संपन्न हुआ? बताइएगा। चैंपियनशिप जो है कहाँ संपन्न हुआ था ये बताइएगा। 45 का आंसर का जवाब देंगे तो बताइएगा कहाँ हुआ था। तो आप जानते हैं आपका उड़ीसा भुवनेश्वर का नाम सुने हैं, उस जगह हुआ था। जिन्होंने ऑप्शन नंबर 40 डी का आंसर का जवाब दिया है उन्होंने सही जवाब दिए हैं मेरे दोस्त। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी याद रखेंगे। चलेंगे छियालीसवां प्रश्न की ओर चलेंगे। द कोलिशन, ठीक है, द कोलिशन it's it's सर्स इस सर्स, याद रखिएगा किसके द्वारा लिखा गया है। मतलब कहने का मतलब द कोलिशन इस रस, याद रखिए इस रस है, इस रस, याद रखिएगा रस, इस रस है नाम है इसका। ठीक है, तो बताइए द कोलिशन इस रस, कोलिशन इस रस किसके द्वारा लिखा गया है, ये जवाब देंगे। आपके सामने चार ऑप्शन है, जवाब देंगे। तो छियालीसवां प्रश्न का याद रखिएगा प्रणब मुखर्जी के द्वारा लिखा गया है। याद रखिएगा प्रणब मुखर्जी क्या थे बताइएगा, ये हमारे राष्ट्रपति थे, प्रधानमंत्री थे, उपराष्ट्रपति थे, क्या थे, जवाब देंगे प्रणब मुखर्जी। ठीक है, जवाब देंगे। ठीक है, और के में राष्ट्रपति थे, चलिए बताइए, ये तो मैं बता दिया कि मैं राष्ट्रपति थे। चलिए आगे चलेंगे। आगे सैंतालीसवां प्रश्न है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दूसरे अध्यक्ष कौन थे? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दूसरे अध्यक्ष कौन थे ये बताइएगा। ठीक है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो है दूसरा अध्यक्ष थे दादा भाई नौरोजी का नाम सुने हैं, वही थे, याद रखिएगा। तो पहले कौन थे, डब्ल्यू सी बनर्जी थे कि कोई और थे, बताइएगा। तो याद रखिएगा इसकी स्थापना अगर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अगर बात करते हैं, अगर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अगर बात करें तो इसकी स्थापना जो है अठारह सौ पचासी में हुआ था, अभी जस्ट आप मारे हैं, जो कि डब्ल्यू सी बनर्जी, जो कि व्योमसेन बनर्जी थे प्रथम, याद रखेंगे पहले अध्यक्ष थे। दूसरे में याद रखिएगा अठारह सौ छियासी में बने थे कौन, दादा भाई नौरोजी बने थे अध्यक्ष, याद रखिएगा। एजेंडा 21 किससे संबंधित है मेरे दोस्त? एजेंडा 21 जो है किससे संबंधित है, आपके सामने चार ऑप्शन है, जवाब देंगे। 47 का, 48 का, सॉरी 48 का आंसर का जवाब देंगे। तो याद रखिएगा 1992 जो है याद रखेंगे तो रियो डी जेनेरियो सम्मेलन, रियो डी जेनेरियो सम्मेलन 1992 याद रखेंगे ऑप्शन नंबर बी जिन्होंने जवाब दिया है उन्होंने सही जवाब दिया है। चलेंगे 49 का आंसर का जवाब देंगे। 49 में आंसर है कि पुरुष एकल फ्रेंच ओपन टेनिस 2017 का पुरस्कार किसने जीता? पुरुष एकल फ्रेंच ओपन टेनिस जो है 2017 का पुरस्कार जो है किसने जीता है, ये जवाब देंगे मेरे दोस्त। तो बताइएगा उनचासवां प्रश्न का जवाब देंगे। तो जिन्होंने उनचासवां प्रश्न का जवाब दिए हैं उन्होंने सही जवाब दिए हैं। राफेल नडाल का नाम सुने हैं आप, उन्होंने सही जवाब दिए। 49 का आंसर का जवाब जिन्होंने ऑप्शन नंबर ए दिया है उन्होंने सही जवाब दिया है। बताइएगा हडसन जल संधि जोड़ती है, बताइएगा हडसन जल संधि जो है किसे जोड़ती है, ये बताइएगा। 52 का आंसर का जवाब देंगे। तो जिन्होंने आंसर ऑप्शन नंबर डी दिया है, हडसन की खाड़ी और लैब्राडोर की सागर जो है दोनों जो है हडसन जल संधि को जोड़ती है, याद रखिएगा। आगे चलेंगे तिरपनवा प्रश्न की ओर चलेंगे। तिरपनवा प्रश्न है, भारत में कौन सा राज्य जो है वर्ष 2015-16 में आम के उत्पादन में सर्वोच्च स्थान दिया है? 15 और 16 में बताइए, आम के उत्पादन में सर्वोच्च स्थान पर है, ये बताएंगे। तो याद रखिएगा 53 का आंसर का जवाब अगर दें तो उत्तर प्रदेश ही है। उस समय उत्तर प्रदेश खूब था मेरे दोस्त, उत्तर प्रदेश में सब कुछ था। याद रखिएगा, याद रखिएगा 54 का आंसर का जवाब दिया, सूरीनामा की राजधानी है। बताइएगा सूरीनामा की राजधानी है, बताइएगा क्या है, बताएंगे सूरीनामा की राजधानी क्या है। 54 का आंसर का जवाब देंगे। तो सूरीनामा की राजधानी जो है पारम परामारिबो, याद रखिएगा परामारिबो है। जिन्होंने ऑप्शन नंबर बी दिया है उन्होंने जवाब दिया है, याद रखेंगे। यक्षगान, यक्षगान जो है आपका लोक नृत्य संबंधित है। तो यक्षगान की अगर बात करें तो याद रखिएगा ये पचपनवा प्रश्न है यक्षगान, जो कि कर्नाटक में है। याद रखिएगा यक्षगान जो है कर्नाटक में मनाया जाता है, याद रखेंगे।